जय हिंद। देखिए, पाकिस्तान के पंजाब में मियानवाली जो एयरबेस है वहां पे जो आतंकवादी अटैक हुआ है, ऐसे अटैक पाकिस्तान में कई बार हो चुके हैं, इससे उसने कुछ नहीं सीखा। हालांकि ये अटैक जो हुआ है बाकी पंजाब प्रांत में हुआ है, पाकिस्तान का सबसे सब मतलब संपन्न प्रांत है वहाँ पे, और चाइना के जो बने हुए एयरक्राफ्ट थे उसको डैमेज किया गया। लगभग तीन से चार एयरक्राफ्ट है जो उड़ने के कंडीशन में नहीं है। वैसे भी चाइना का थे, बिना हमला के भी वो उड़ने के कंडीशन में क्या होता है, बस एयर शो में काम आता है। कौन सी लड़ाई लड़ा आज तक चाइना का किसी जहाज ने वहाँ तो, लेकिन उसका पाकिस्तान का एफ सोलह जहाज जो था ये बच गया। हालांकि इस आतंकवादी घटना में एयरबेस में हमला हो जाना, इससे भारत को भी सीखने की जरूरत है, क्योंकि भारत में भी एक बार पठानकोट में हो चुका है। यहाँ पर एयरबेस पे होता है क्या, तो technical area, non technical area, जहाँ इक्विपमेंट्स रखे होते हैं, जहाँ इस तरह के हैवी इक्विपमेंट होते हैं, जहाजें होते हैं, उनकी सिक्योरिटी देना बहुत ज़रूरी होता है। तो हम लोग को भी उससे कुछ सीखने की ज़रूरत है और सिक्योरिटी को बढ़ाने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में एफ सोलह जहाज़ उनकी वायुसेना का रीढ़ माना जाता है, इन्हें पाकिस्तानी Airforce का रीढ़ है। यहाँ पे इस पर कोई अटैक नहीं हुआ है और इसको एक तो नया आतंकवादी संगठन तहरीक जिहाद पाकिस्तान ने, टीजेपी ने वो मतलब इसकी जिम्मेदारी लिया। पाकिस्तान में नया नया चालू हो रहा है। इसका क्या कहना है कि चाइनीज इन्वेस्टमेंट को भगाओ, चाइना यहाँ नहीं इन्वेस्ट करेगा। बहुत अच्छा भाई, बहुत अच्छा। आप नहीं हो भाई, तो तहरीके टीटीपी वाले हैं लोग, तहरीके पाकिस्तान, तहरीके जिहाद, बहुत अच्छा। चाइना को कह रहा है पाकिस्तान से भगाओ, चाइना पाकिस्तान को लूट रहा है, सड़कें बना रहा है, ये बना रहा है। इतने नेक काम कब से चालू कर दिया है सब। भारत के लिए तो बहुत अच्छा है भाई, पूरा एयरबेस ही उड़ा दो पाकिस्तान का, हम लोग को क्या दिक्कत है। हालांकि पाकिस्तान का सबसे खतरनाक लड़ाकू जहाज है एफ सोलह, चार सौ करोड़ का आता ही एफ सोलह जहाज। यहाँ पर उन्नीस सौ सतासी की घटना है, सरगोधा एयरबेस था पाकिस्तान के पास। यहाँ पे उन्नीस सौ सतासी में एक घटना है, यहाँ पर पाकिस्तानी एयरबेस से जहाज उड़ता है, उनका सबसे बेहतरीन जहाज एफ सिक्सटीन, एफ सिक्सटीन जहाज पाकिस्तानी से वायुसेना का रीढ़ है। हालांकि रियल में ये जहाज बहुत अच्छा है, बहुत सारी लड़ाइयों को लड़ा है, ये बहुत बेहतरीन है, सुखोई के कंपेरिजन का है, यहाँ पे बेहतरीन जहाज है। चार सौ करोड़ का जहाज था उन्नीस सौ सतासी में। अब ये जहाज जब रनवे पे टेक ऑफ करने वाला था ना, तो इस सुअर से टकरा गया। <laughs> पाकिस्तान का जहाज सुअर से टकरा गया यहाँ पे। अब पूरा सुअर से टकराया, जहाज इतना डैमेज हो गया यहाँ पे कि इसके पायलट को इजेक्ट करना पड़ा। लेकिन बावजूद इसके स्क्वाड्रन लीडर फैज अमीर जो थे उड़ा रहे थे, अनफॉर्चुनेटली वो बहुत ज़्यादा जख्मी हो गए इस सुअर के वजह से और उनका डेथ हो गया यहाँ पर। एक से एक तो कांड करता है, बताइए, एगो सुअर 400 करोड़ का जहाज डुबा दिया पाकिस्तान का। खैर सुअर को भी पता है कहाँ झगड़ा करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान में ऐसी घटना है, पिछली बार भी, मतलब आज से बारह तेरह साल पहले की बात है, दो हज़ार ग्यारह की, एग्जैक्ट बाईस मई या तेईस मई का डेट था एग्जैक्ट, मतलब एक आध दिन आगे पीछे हो सकता है। दो हज़ार ग्यारह में यहाँ पाकिस्तान के कराची में मेहरान एयरपेट एयर नेवल बेस था, नौसेना का अड्डा, वहां पर आतंकवादियों ने हमला कर दिया। यहाँ पर मतलब ओसामा बिन लादेन के जस्ट मरने के बाद, मतलब बीस पच्चीस दिन हुआ, दो मई दो हज़ार ग्यारह को शायद ओसामा बिन लादेन उसी के आसपास में एबटाबाद में हुआ था। तो आतंकवादियों ने बदला लेने के लिए पाकिस्तान के नेवल बेस पर हमला कर दिया यहाँ पर। और इस नेवल बेस पे भाई साहब।
अरे पीछे देखो, पीछे जहाज तुम्हारा, ये जहाज है, ये बहुत ही खतरनाक चार इंजन वाला जहाज था पाकिस्तान का, और ये सर्वेलेंस के लिए बहुत खतरनाक था, भारत के लिए सरदर्द बना हुआ था। ये ससुरा उड़ता था, पूरा सर्वेलेंस कर लेता था जहां तहां से, ऊपर से पनडुब्बी वगैरह को सर्वेलेंस कर लेता था कि कहाँ कौन पनडुब्बी, भारत के लिए सरदर्द था। देखो बाबू, यह तुम्हारा जहाज यहाँ पे, ये तुम्हारा चार इंजन है ना, एक दो तीन चार, गया जहाज तुम्हारा, काम खत्म, मार के उड़ा दिया। भारत को टेंशन है खत्म यहाँ पे। उसके बाद पाकिस्तान अमेरिका से मांगते रह गया कि यह सर्वेलेंस जहाज हमें और चाहिए, तो अमेरिका ने दिया ही नहीं, बल्कि इससे भी खतरनाक जहाज था पी एट आई, वो भारत को दे दिया, कहा कि अब तुम पाकिस्तान का सर्वेलेंस करो। ये चोट्टा ओसामा बिन लादेन को छुपा के रखा था और हमको बताया नहीं था यहाँ पर, तो इसका पूरा जहाज का ये क्या हो गया, क्रैश कर गया। हालांकि ये एयरबेस पे दुइये को जहाज क्रैश हुए थे सब, दो और मार देता तो और अच्छा रहता, यहाँ पे दुइये को भड़का पाया। ओए देखो अंदर भड़क गया है जहाज तुम्हारा, देखो पीछे देखो उधर जहाज भड़क गया है यहाँ पे, सिक्योरिटी कर रहा है सब वहाँ। अब बेचारा पाकिस्तान, उसको ना कितना टुकड़ा किया जाएगा पाकिस्तान का, जैसे ये, अरे ये वाला नहीं जी, ये है, ये है पाकिस्तान, यहाँ पे गलती से हो गया, उसका भाई को भी चला गया यहाँ पे। देखिए तहरीके जिहाद ये कह रहा है चाइना यहाँ नहीं आना चाहिए, तहरीके तालिबान ये कह रहा है कि यहाँ पे हमको मतलब शरीयत कानून लाना है अफगानिस्तान की तरह, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी उसका कहना है कि ये अलग राज्य देश बना दो हमको यहाँ पर। अब एक पाकिस्तान का कितना टुकड़ा होगा यहाँ पर कौन जानता है यहाँ पर पाकिस्तान में। इसमें क्या है कि सीपीईसी चाइना को सबसे बड़ा मलक्का डेलिमा से डर लगता है, इस पतले रास्ते से। चाइना के अधिकांश व्यापार इसी पतला रास्ता से होके होता है, और यहाँ भारत का अंडमान निकोबार है, यहाँ से गेम चेंजर साबित होगा, कुतुर कूच देंगे लोग यहाँ से आएगा तो। इसलिए चाइना यहाँ से आता है सीपीईसी सड़क से, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, और यहाँ पे उसने ग्वादर बंदरगाह बनाया है। तो अमेरिका नहीं चाहता है कि चाइना स्टेबल रहे, इसलिए जब अफगानिस्तान से अमेरिका जा रहा था तो यहाँ ढेर सारा हथियार छोड़ के गया, जानबूझ के कि अफगानिस्तान में जो तालिबान आएंगे सब वो इस हथियार को लूट लेंगे, जानबूझ के। और लोगों को लग रहा था इतना हथियार छोड़ के गया है, जहाज छोड़ के गया है, लेकिन अरे भैया पूरा हथियार छोड़ के गया ताकि ये एरिया अशांत रहे। जब जब ये अशांत रहेगा तो ये सीपीईसी सड़क कभी भी शांति से नहीं रह पाएगी। और अभी जो एयरपोर्ट पे अटैक हुआ है पाकिस्तान के, वो इसी के हुआ है कि सीपीईसी सड़क प्रोजेक्ट को रोका जाए। और भारत यहाँ पे China middle India Middle East Europe corridor बना लिया यहाँ से और इधर से निकल गया। वो अलग बात है कि ये एरिया इजराइल से जा रहा था और इजराइल में क्या है अभी अशांति है। हालांकि इजराइल लगभग लगभग गाजा पट्टी पे मतलब आधा बांट चुका है गाजा पट्टी को यहाँ पर इजराइल इस एरिया में, यहाँ पे तो ये एरिया से निकल गया यहाँ पे। तो चाइना का ओवरऑल ये जो सीपीईसी प्रोजेक्ट है ऑलरेडी डिले हो चुका है और इसमें काफी घाटा लग चुका है पाकिस्तान को। उधर रसिया भी देख रहा है कि अमेरिका जो है वो इजराइल और हमास के बीच में ज्यादा इंगेज हो गया है और यूक्रेन पे उसका ध्यान हट गया है, इसलिए अब रसिया यूक्रेन पे बड़ा तेजी से हमला करने जा रहा है, जिस वजह से वो अपने बेचे गए हेलीकॉप्टर्स को वापस मांग रहा है कि भैया कुछ पैसे ले लो वापस दे दो। और इसी क्रम में उसने अपने एक अटैक हेलीकॉप्टर जिसका नाम था एम आई thirty five, MiG M I thirty five, ये बहुत ही बेहतरीन और अटैक हेलीकॉप्टर था ट्विन इंजन का, और ये पाकिस्तान को बेचा था। भारत उस समय काफ़ी इसका विरोध व्यक्त किया था कि पाकिस्तान को ये अटैक हेलीकॉप्टर नहीं दिया जाए। चार अटैक हेलीकॉप्टर चाइना रसिया ने पाकिस्तान को दिया था। अभी कह रहा है चारों हमको वापस दे दो। अब पाकिस्तान का अपने जहाज भड़का दिया है सब वो मार के आतंकवादी सब, ये कहाँ से वापस दे पाएगा? हालांकि दे दे तो ठीक है, हमारे पास भी ये एम आई थर्टी फाइव है, ये बहुत ही बेहतरीन अटैक हेलीकॉप्टर है। रसिया को इसको यूक्रेन लड़ाई में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि अमेरिका जो है अब यूक्रेन से ध्यान हटा चुका है, अब वो ध्यान लगा चुका है हमास और इजराइल वाले पे। यहाँ उसके दो दो जंगी जहाज खड़े हैं, लाल सागर में खड़े हैं। लाल सागर में खड़ा रखना उसकी मजबूरी है, क्योंकि यमन से हैती विद्रोहियों ने मिसाइल मारा था, तो यहाँ लाल सागर में उसका डिस्ट्रॉयर खड़ा था जो मार के गिरा दिया। और इधर से चाइना भी है, ये अपना जंगी जहाज़ों को भेज दिया है यहाँ पे इजराइल के आसपास के एरिया में। तो चाइना अमेरिका को यहाँ भी काउंटर करना है और यहाँ पे भी काउंटर करना है, जिस वजह से यहाँ पे अमेरिका की पकड़ कमजोर होगी। अभी आपको कुछ दिनों में देखने को मिलेगा कि रूस ने बहुत ही तगड़ा तरीके से वापस हमला किया यहाँ पे। और रूस का ये पुराना आदत है, जब पीछे हटता है तो भी हमला करता है। शुरुआत में भी देखिएगा 2021 में जब ये हमला किया था, 2000 स्टार्टिंग पेज में 22 में, तो वहाँ पे भी उसने क्या किया था, पहले पीछे हटा था फिर हमला किया था। वर्ल्ड वॉर वन टू जितना देखेंगे उसमें रसिया का यही टैक्टिस है। तो अभी यूक्रेन की लड़ाई भी बहुत ही तेज होने वाली है यहाँ पर। और आप लोग के BPSC का रिजल्ट आ गया है। BPSC जो रिजल्ट जारी किया अभी जस्ट आज ही जारी किया BPSC ने रिजल्ट आपका 69 BPSC का। मेल का कट ऑफ जो है वो 91 गया है और फीमेल का 84 गया है। और अब इसके बाद इसके नीचे अलग अलग कैटेगरीज के हिसाब से कट ऑफ भी और नीचे चले गए, तो जिसकी जैसे जैसे कैटेगरी है उस हिसाब से अपना अपना कट ऑफ देखेंगे। जितने लोग BPSC में सक्सेस हुए पीटी एग्जाम में, सबको कंग्रेचुलेशन। आगे अब मेंस के लिए लग जाइए। मेंस एग्जाम जो है वो भी एक्सटेंड किया जा रहा है। दिसंबर में, मिड दिसंबर में जो होने वाला था वो BPSC चेयरमैन के हिसाब से अब वो दिसंबर से जनवरी के बीच में होगा, यानी थोड़ा एक्सटेंड करने को मिलेगा, तो थोड़ा बहुत आप लोग को सहूलियत मिलेगी। तो जितने लोग इसमें सफल हुए हैं सब लोग मन लगा के पढ़ाई कीजिए। देखिए पढ़ाई एक निरंतर चीज़ है, एग्जाम होंगे अपने टाइम से होंगे यहाँ पर, लेकिन कई बार ऐसा होता है ना, स्टूडेंट एग्जाम आपके सामने आता है और अचानक से चला जाता है यहाँ पे। तो कई बार स्टूडेंट से ये गलती हो जाती है कि हम लोग थोड़ा सा वेट करने लगते हैं। तो अभी से तैयार रहिए, चाहे जिस भी एग्जाम में तैयारी कर रहे हैं आप। I hope आप सब समझ गए होंगे। और सभी देशवासियों को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। सभी लोगों को हैप्पी दिवाली। दिवाली दियों का त्यौहार है, तो सारे लोग प्लीज दिए ही जलाएंगे लोग, ये वाले जो हमारे यहाँ के जो मिट्टी के दिए होते हैं वहाँ से। और ये चाइनीज झालर मोती को थोड़ा अवॉइड कीजिए, क्योंकि लगना चाहिए कि दिवाली दियों का त्यौहार है। ऐसा सजा देते हैं, लगता है घर में ब्याह पड़ल है। कुछ चीज़ें हैं ठीक है, अपना डिजिटल इंडिया हो गया है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स का बड़ा बोलबाला है अभी के समय में, लेकिन फिर भी हमें अपनी सभ्यता और संस्कृति को नहीं भूलनी चाहिए। सब लोग प्रेम से मनाए दिवाली और एक दूसरे से मिलजुल के रहने का संदेश देता है। सारे देशवासियों में दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। सब मिल के अमन शांति से रहें, देश को आगे बढ़ाते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद। सभी लोग को ढेर सारी दिवाली की शुभकामनाएं। हैप्पी दिवाली।